असलामुलेकूम रहमतुल्लाही वबरकातु हुआ यू स्टुडेंट्स उमीद है कि आप सब लोग खेरियत से होंगे ठीक है तो स्टुडेंट्स हम लोगोंने वाइन टू सिक्स वीक्स का अपना काम जो है वह पहले कर चुके हैं ठीक है जो आप लोगों को लेक्ट्स मिल च rivers та शीरेट्स भळायां पॅल्ख की होंगी फिर आप लोगों के ईग्जैंस होए हैं व सारा आपना काम किया होगा अब नेक्स जो है वहूं अपना काम स्टार्ट करने जा रहें ठीक है तो नेक्स जो है वहमने हमने करना है जो हमारे बैनर में और यह हमारा है फोटीवाण और फोटी दू को डिस्केस करना है हमारा जो है यह मेंस टेप्टर स्टार्ट हो रहा है फहला जो हमारा चेप्टर था वो था एडिशन का और अब जो है वो नेक्स सब्ट्रक्शन का ठीक है श्ब्रक्शन को defending师 से अब लोग पहले जो फचुट्छी डिजिट ठीक है सोटे-चोटे therapists लोका लेते हैं यहां पर हमने देखना हैं अगर हमारे पास को बिगर डिज फिर मों को कैसे minus करने यकसे सब्ट्रेक्ट ले खुर मैं समझने के लिए मैंने यहां पर टूक्षा राइट की हुई हैं तो हम उनको समझेंगे देखते हैं कि हम लोगों ने कैसे सॉल्व करने हैं कुस्टेंस ठीक है तो फिर्स्ट इक्जाम्टल प्याज आते हैं इसको देखते हैं अब देखें स्टुडेंट्स सबसे पहली बात जो आप लोगों ने जहन में रखनी है सब्सक्राइब 11 से होगी कहां से स्टांट रखी वांस टेंस आफ़ नहीं करने आप लगों का कुइसजन रॉंग हुजए का हमेशा वनस से ही थाह gusta can ए यह बात आप लोगों ने जहन में रखनी तो the students अब चाहते हैं अपनी पर्स्ट इग्सांप्ल की तरफ तो जैसा कि मैंने बिताया कि हमने कहां से स्टार्ट करने है वांस से तो स्टुडेंट्स वांस को इसको स्टार्ट करने पर हम लोगों क्या करना है यह जो उपर डिजिट लिखा होगा न उतनी हम लोगों यहां पर लाइन ड्रा करनी है उतनी हमने यहां पर लाइन्स ड्रा कर 9 lines हम लोगों ने लगा लिए हैं, और नीचे हमाने पास लिखा हुआ है 3, तो हम लोगों ने, उस 3 को इसमें से, minus करना है, 3 को क्या करना है, minus करना है, तो क्या करेंगे, count करेंगे 3 lines, और उनको cut करेंगे, ठीक है, तो count करें, 1, 2, and 3, इसको cut कर दिया हम लोगा है, ठीक है, दुबारा से देखें क्या किये, हमारे पास यहाँ पर digit था 9, हम लोगों ने उतनी lines ड्रा की, फिर हम लोगों ने देखा कि नीचे कौन सा digit है, वो count करके उतनी lines को हम लोगों ने cut किया, अब हम लोगों ने remaining lines को count करना है कि कितनी है, और फिर वो यहाँ पर हमने write करना है, तो करें count, 1, 2, 3, 4, 5, and 6, कितनी lines है, 6, तो वो हम लोगों ने यहाँ पर write करना है, ठीक है, इसी तरीके से यह ones वाला solve हुआ, अब हमने tens पे आने, तो इसको solve करने के लिए हमारे पास क्या है, 6, तो कितनी lines द्रा करेंगे, 6, 1, 2, 3, 4, 5, and 6, 6 lines हम लोगों ने draw कर ली है, इसमें से minus कितनी करनी है, 2, कितनी minus करनी है, 2, तो हमारे पास remaining कितनी रह जाएंगी, इनको हमने count करना है, 1, 2, 3, and 4, 4, कितनी रह जाएंगी, 4, वो हम लोग ने यहां पर write करते ने, ठीक है students, इसी तरीके से हम एक और example जो है, उसको solve करते हैं, ताकि हमें subtraction अच्छी तरीके से समझ आजाए, और हम अपने questions जो हैं, उनको solve कर सकें, ठीक है, अपने assessment sheets के questions जो हैं, हम लोग कहां से start करेंगे, 1 से start करेंगे, तो यहां पर students देखें, कि उन्होंने लिखा है कि 7 में से 0 माइनस करें, ठीक है, question है कि 7 में से 0 माइनस करें, तो प्यारे बच्चों, आप लोग को यह पता होना चाहिए, कोई भी digit हो, जब उसमें से 0 माइनस करेंगे, इसमीर हमने कुछ भी माइनस नहीं किया, तो वो डिजिट सेम वैसे ही आजाएगा, यहां पर जैसे हमने 7 में से 0 माइनस किया, इसमीर हम इसमें से कुछ भी माइनस नहीं कर रहे, तो 7 ऐस सच वैसे ही लिखेंगे यहां पर, ठीक है, हमारे पास next इदर देखें, अब हम आगे हैं tens पे तो students, tens पे कितनी lines यहाँ पर draw करेंगे? 7, कितनी lines draw करेंगे? 7, तो यहाँ पर lines draw करते हैं, count करें 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7, 7 lines हम लोगों ने draw कर दी है, और इसमें से हमने cut कितनी करनी है, 3, कितनी कट करनी है, 3, 1, 2, and 3, अब यहाँ पर देखें कितनी रागी है, count करें, 1, 2, 3, and 4, यहाँ पर हम रोग 4, right करेंगे, जी तो students, next हमारे पास, यहाँ पर देखें, topic हमने subtraction पढ़ लिए, next क्या है, word problems, अब हमने देखने है, word problems, तो आपका book page नमबर है, 41, कौन सा page है, 41, उसको open करें, उसके उपर हमारे पास है, question number 2, question number 2 का a part, हम लोग देखते हैं, चीक है, उसको कैसे solve करने हैं, हमारे पास उनने लिखा है, use subtraction to answer these, कि हम लोगों ने subtraction use करते हैं, इनका answer देने, तो हमारे पास लिखा हुए है, there are 28 flowers in a basket, total कितने flowers बताए, 28 flowers है, हमारे पास, 28 total flowers है, ठीक है, next वो क्या गह रहे, 16 are used for a garland, ठीक है, इसमें से 16 use हो गए, कितने use हो गे, 16, वो हम लोग यहाँ पर write करेंगे, ठीक है, तो उन्होंने आगी क्या पूछा है, how many are left, हमारे पास, बाकी कितने बच गए हैं, हमारे पास, बाकी कितने बच गए हैं, इसको minus करने के बाद, हमने वो बताने, तो G students, इसको minus करेंगे, तो फिर हमें, पता चलेगा, कितने हमारे पास, रिमेनिंग रह गए हैं, फ्लार्स, ठीक है, टोटल कितने थे, 28, उसमें से 16, यूज हो गए है, और अब हमने बताना है, हमारे पास, रिमेनिंग कितने हैं, तो G students, अभी मैंने हमने सब ट्रेक्शन के बारे में पढ़ा है, कैसे उसको solve करते हैं, हमेशा, 1 से start करते हैं, तो उसी को follow करना है, 8 में से हमने क्या माइनस करना है, 6, तो कितनी लाइन ज़ा करनी पढ़ेंगी, 8, चलें काउंट करें, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and, 8, इसमें से कितनी माइनस करनी है, 6, कितनी माइनस करनी है, 6, तो count करें, 1, 2, 3, 4, 5, and, 6, ठीक है, remaining कितनी रह गई है, 2, कितनी रह गई है, 2, तो हम लोग यहाँ पर write करेंगे, इसी तरीके से हम 10 वाली जगा पर आती हैं, उदर देखते हैं, क्या है, इसी तरीके से आप लोगों ने आप लोगों की बुक पेज़ नंबर 41 पे हैं, और 42 पे हैं, इनको आप लोगों ने, solve करना हैं, ठीके, जी, तो students, next हम लोगों ने एक activity करनी हैं, ठीके, उसकी दरफ देखते हैं, तो students, आप लोगों के जैसा के नजर आ रहा है, कि यहाँ पर हमने, प्यारे-प्यारे balloons board पे draw किये हुए हैं, ठीके, तो students, हमने इनको count करना है, कि टोटल हमारे पास कितने balloons हैं, ठीके, तो जी students count करें मेरे साथ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8, कितने हैं total? 8, दुबारा से count करें, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8, total balloons कितने हैं students? 8, हमारे पास कितने हैं total balloons? 8, और इन में से 3 हमारे पास balloons फट जाते हैं, 3 फट जाते हैं, 1, 2, and 3, 3 balloons जो हैं, वो इसमें से फट गए हैं हमारे पास, जी students, हम लोगों ने देखा हैं, कितने balloons फट गए हैं, 3 balloons फट गए हैं, तो हम लोगों ने count करने हैं, कि बाकी कितने रह गए हैं ठीक है काउंट करें one two three four and five ठीक है three balloons हमारे पास फट गए थे जब हमने देखा तो बाकी हमारे पास कितने रह गए five कितने रह गए five तो यह थी students आप लोगों की activity और next डब हम जाएंगे MCGUSB